दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel news of Gyan पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं TA army open rally भर्ती के बारे में, जहां पर TA आर्मी के डिपार्टमेंट से जोन वाइज ओपन रैली भर्तियां जारी हो चुकी हैं, जिनके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इस भर्ती के लिए खास बात यह कि अगर आप लोग केवल और केवल दसवीं बारहवीं पास हैं और आप चाहे भारत के किसी भी राज्य में रहते होंगे, इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी केवल और केवल दसवीं बारहवीं पास हैं और आप भी TA आर्मी के अंदर एक अच्छी सी पोस्ट पर सिलेक्शन पाना चाहते हैं, ओपन रैली भर्ती में भाग लेना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि सबसे पहले आपको इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन कहां से डाउनलोड करना है, साथ में यहां पर आपको इस भर्ती के लिए कब से कब तक और कैसे आवेदन करना है, साथ में ओपन रैली भर्ती कब तक में होने वाली है, सारी की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। सो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है। साथ ही साथ अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करके दोस्तों में शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करना मत भूलिएगा। सो फ्रेंड्स है काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, चलिए जानते हैं इस वैकेंसी के बारे में कंप्लीट डिटेल। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात कर रहे हैं TA army open rally भर्ती रिक्वायरमेंट 2023 के बारे में, जहां पर TERRITORIAL ARMY के डिपार्टमेंट से जोन फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एवं फोर्थ के लिए नई भर्तियां, रैली भर्तियां होने जा रही हैं, जिनके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, TA army open rally भर्ती को लेकर काफ़ी सारे लोगों के वीडियोस पे कमेंट आ रहे थे कि सर मैं TERRITORIAL ARMY की नई भर्तियों के बारे में बताइए कि आखिर TA आर्मी की नई भर्तियां कब तक में होने जा रही हैं। तो फाइनली आप सभी को बता दें, TERRITORIAL ARMY के डिपार्टमेंट से आप सभी के लिए नई भर्तियां होने जा रही हैं, जिनके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। लेकिन उसके पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप लोग किस राज्य से हैं, साथ में आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, साथ में आपकी एज लिमिट क्या है, ताकि हम आपके राज्य एजुकेशन क्वालिफिकेशन एवं एज लिमिट से संबंधित सभी नौकरियों की जानकारी आपको सबसे पहले दे पाएँ, कोई भी अपडेट आपसे मिस न हो पाए। फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे इस भर्ती के लिए पोस्ट नेम के बारे में। तो यहाँ पर सोल्डर जीडी, Soldier clerk, nursing assistant, tradesman दसवीं पास एवं ट्रेड्समैन आठवीं पास के पदों पर भर्तियां होने जा रही हैं। जहां पर बात करेंगे टोटल वैकेंसी की, तो यहां पर आप सभी को बता दें जोन वाइज वैकेंसी होगी, जिसमें first zone, second zone, third zone एवं फोर्थ जोन की वैकेंसियां होने जा रही हैं। बात करें इस भर्ती के लिए who can apply, तो यहाँ पर इस भर्ती के लिए ऑल इंडिया के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। बात करें जहां पर इस भर्ती के लिए आपके एज लिमिट के बारे में, तो यहां पर अगर आपकी उम्र सीमा 18 से 40 वर्ष के बीच होगी तो आप लोग आवेदन कर पाएंगे। बात करें जहां पर इस भर्ती के लिए आपके सिलेक्शन के बारे में, तो यहां पर आपका selection qualification, written exam, physical test, document verification एवं मेडिकल एग्जाम, साथ में फाइनल मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। बात करें जहां पर इस भर्ती के लिए आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, तो यहां पर आठवीं, दसवीं, बारहवीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। बात करें अगर आप लोग इस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहेंगे तो यहाँ पर आपके कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अनिवार्य रहने वाले हैं, तो यहाँ पर आपका Aadhaar card, PAN card, voter ID, साथ में एजुकेशन सर्टिफिकेट, साथ में पासपोर्ट साइज का फोटो, सिग्नेचर, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, साथ में कास्ट सर्टिफिकेट, ये सारे डॉक्यूमेंट अनिवार्य रहने वाले हैं। बात करें जहां पर इस भर्ती के लिए आपके पे स्केल के बारे में, तो यहाँ पर आपको सैलरी दी जाएगी इक्कीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये पर मंथ की। बात करें जहां पर इस भर्ती के लिए आपके फिजिकल टेस्ट डिटेल के बारे में, तो यहां पर सबसे पहले आपकी ऑल पोस्ट के लिए हाइट मांगी जाएगी 160 सेंटीमीटर, वहीं आपका वजन कम से कम 45 केजी होना चाहिए। बात करें रनिंग के बारे में, तो यहाँ पर आपको 1600 मीटर की दौड़ 5 मिनट 30 सेकंड में पूरी करनी है। तो यहाँ पर अगर आप लोग 1600 मीटर की दौड़ 5 मिनट 30 सेकंड में पूरी करते हैं तो आप लोग ग्रुप 1 की कैटेगरी में आएंगे, जिसमें आपको 60 नंबर मिलने वाले हैं। साथ में यहाँ पर अगर आप लोग 5 मिनट 31 सेकंड से लेकर 5 मिनट 45 सेकंड के अंदर 1600 मीटर की दौड़ पूरी करते हैं तो आप लोग ग्रुप 2 की कैटेगरी में आएंगे, जिसमें आपको 40 नंबर दिए जाएंगे। बात करें पुशअप के बारे में, तो यहाँ पर आपको 10 पुशअप लगाने होंगे। बात करें जहाँ पर वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, तो यहाँ पर सभी राज्यों के कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए इम्पोर्टेंट डेट के बारे में, तो यहाँ पर जल्द ही इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने वाला है। जैसे इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा आपको हमारे चैनल के माध्यम से जरूर बताया जाएगा। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी व वीडियो में दी गई जानकारी आपके काम की होगी। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। साथ ही साथ अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।